तो प्यारे बच्चों, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं Master Sahab और मेरा नाम है आयुष। तो आज का ये वीडियो हमारे स्टेट बोर्ड के संस्कृत पढ़ने वाले स्टूडेंट के लिए है। अब स्टेट बोर्ड मतलब हमारे जितने भी देश में राज्य हैं, ठीक है, उसके जो बोर्ड हैं राज्य शिक्षा परिषद, यानी कि जैसे Bihar board, UP board, Maharashtra board, MP board, Gujarat board, Rajasthan board, Orissa board. अब कुछ बच्चे कहेंगे सर हमारे बोर्ड का नाम नहीं लिए, तो जितने भी स्टेट के बोर्ड हैं उनके बारे में आज की इस वीडियो में चर्चा होने वाली है कि आप लोग संस्कृत की तैयारी कैसे करिएगा। तो देखिए स्टूडेंट, जब आप स्टेट बोर्ड की बात करते हैं, स्टेट बोर्ड की बात, तो सबसे पहला आपको क्या काम करना है संस्कृत में बेहतर नंबर लाने के लिए कि आप एक बुक जरूर खरीद लीजिएगा। बुक सर बताइए कौन सा बुक, तो ये हम नहीं बतावेंगे, ठीक है स्टूडेंट। अब आप कहेंगे सर आप बुक बोल के आप नहीं बता रहे हैं, बताइए ये कौन सा बात हो गया। तो देखिए स्टूडेंट, सीबीएसई बोर्ड में क्या होता है, क्योंकि सीबीएसई बोर्ड पूरे देश में है, तो जब हम सीबीएसई बोर्ड की बात करते हैं तो कोई एक खास बुक है जो हम बता देंगे कि यह बुक है, तो पूरे देश का बच्चा उसको फॉलो करके बढ़िया मार्क्स ले आएगा। लेकिन स्टेट बोर्ड का क्या होता है, हर एक स्टेट में अलग-अलग पैटर्न है, ठीक है। अब जैसे देखिए, अगर मैं लिखता हूँ, जैसे घटिका में, अगर मैं घटिका समय लेखना में एक टॉपिक है, वहाँ पे हमने लिखा 3 बजे, तो इसका क्या मतलब होगा, त्रिवादने, ठीक। एक और इसका मतलब होगा त्रिवादनम। अब आप देखेंगे स्टूडेंट की अगर क्वेश्चन सेंटेंस में रहेगा, वाक्य में रहेगा, तो हम लोग क्या लगाते हैं, वादने लगाते हैं। और जनरल लिख दिया तो हम लोग क्या लगाएंगे, वादनम लगाएंगे। तो यहाँ पे हमने देखा कि कॉन्सेप्ट तो वही है, नॉलेज तो वही है, त्रि लगाना है, लेकिन आप यहाँ पे देखा कि वादनम और वादने में फर्क है। तो ये फर्क कैसे पता चलता है, तो किसी बोर्ड में सेंटेंस में क्वेश्चन पूछ दिया, किसी बोर्ड में हमें क्वेश्चन कैसे पूछ दिया, डायरेक्ट पूछ दिया। तो आपके बोर्ड में जो भी बेहतर गाइड हो, बुक कहने का मतलब यह है कि हर एक स्टेट बोर्ड का खास खास पब्लिकेशन का गाइड वगैरह आता है, जो आपके दोस्त वगैरह यूज करते हो, उसको आप लोग एकदम मस्ट ले लीजिए। जैसे बिहार बोर्ड में आता है एटम बम, कुछ इस टाइप का बुक सब आता है। यूपी बोर्ड में गाइड वगैरह आता है, इतना मोटा मोटा रहता है संस्कृत का गाइड, सौ डेढ़ सौ रुपया में देता है, उस सबको आप लोग ले लीजिएगा, ठीक। जो एकदम फेमस हो, जो प्रकाशन एकदम फेमस हो, उसकी बुक आप ले लीजिएगा, ठीक है। या आपको जो भी टीचर सजेस्ट करें आपके। अब आप कहते हैं कि सर टीचर का तो हमको पढ़ाया हुआ ही समझ में नहीं आता है, अरे उनका पढ़ाया नहीं समझ में आता है, ठीक है, वो बुक जो बता रहे हैं एकदम बेस्ट बता रहे हैं, बेस्ट बी एस टी बेहतर, इसलिए सबसे पहले बुक ले लीजिएगा, ठीक। तो बुक आपने ले लिया। अब क्या करिए बाबू कि अभी आप लोग का एग्जाम होगा सर ए, मार्च में तो होगा, फरवरी में होगा, सर बीच बीच में भी एग्जाम ले लेता है प्री बोर्ड, ठीक है, लेकिन एग्जाम में अभी क्या है, तीन महीने का टाइम है। तो आप लोग क्या काम कीजिए, चालीस मिनट, चालीस मिनट बहुत हो गया स्टेट बोर्ड वालों के लिए, आप मात्र और मात्र तीस मिनट डेली निकालिए संस्कृत पढ़ने के लिए, ठीक है, जितने भी हमारे स्टेट बोर्ड के बच्चे। उसके बाद तीसरा काम, आप अपने बोर्ड के वेबसाइट पे जाइए और सिलेबस को डाउनलोड कीजिए, यानी कि जो हमारा पाठ्यक्रम है, जो हमारा सिलेबस है, उसको सब बच्चा को क्या करना है, डाउनलोड करना है। जो हमारा पाठ्यक्रम है, सिलेबस है, उसको क्या करना है, डाउनलोड करना है, लेटेस्ट वाला डाउनलोड करना है। अब यही में बच्चा को दिक्कत हो जाता है कि सर एक बात बताइए, आप ही डाउनलोड करके दे दीजिए, कोई टेंशन नहीं है। देखिए गूगल पे आप लोग जाएंगे, ये नहीं लिखेंगे यूपी बोर्ड सिलेबस, तो वो गलत सलत आपके हाथ में लग जाएगा, सीबीएसई वाला भी हाथ में लग जाएगा। इसके लिए आप जब अपने बोर्ड के वेबसाइट पे जाएंगे, जैसे अगर किन्हीं का बिहार बोर्ड है, ऑफिशियल जाइए, बिहार बोर्ड ऑफिशियल, वो वेबसाइट आएगा, उस पर सिलेबस है, उसको डाउनलोड कर लीजिए। अब सिलेबस अभी तक सभी लोगों ने डाउनलोड कर लिया होगा। अब आइए पढ़ाई कैसे करनी है, ठीक है, पढ़ाई कैसे करनी है। अब सिलेबस सभी लोग अपने बोर्ड का डाउनलोड कर लिए होंगे। अब क्या करना है स्टूडेंट, आपको उसमें से एक एक टॉपिक को देखना है, ठीक। अब संस्कृत पढ़ने की दो टेक्निक हो सकती है। एक बच्चा वो होगा, पहला बच्चा जो क्या करेगा कि सिलेबस में जो शुरुआत से दिया हुआ है उसी को क्या करेगा, पढ़ेगा। जैसे मान लीजिए कि अगर शुरुआत में लिखा है संधि, तो संधि से ही स्टार्ट करेगा। उसके बाद लिखा है समास, तो समास से ही पढ़ेगा। उसके बाद लिखा है घटिका, तो क्या करेगा, घटिका से ही पढ़ेगा। उसके बाद लिखा है अव्यय, तो क्या करेगा, अव्यय से ही पढ़ेगा। उसके बाद लिखा हुआ है प्रत्यय, वो क्या करेगा, प्रत्यय से ही पढ़ेगा। मतलब संधि, समास, घटिका, अव्यय, प्रत्यय, ये पहले स्टूडेंट होंगे, ठीक है। दूसरे हमारे ऐसे छात्र हो सकते हैं जो क्या करेंगे, उनका इंटरेस्ट है पढ़ते में, तो सबसे पहले इसी को पढ़ेंगे। तो आप अपने पढ़ने का तरीका आप खुद ब खुद लगा लीजिएगा कि कहाँ से आपको पढ़ना है। अगर प्रत्यय से पढ़ना है तो प्रत्यय से पढ़िए। अब इस पे ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे, आपने लगा लिया कि हमें कहाँ से पढ़ना है, प्रत्यय से पढ़ना है, या कुछ बच्चे कहेंगे हमें शुरुआत से पढ़ना है तो शुरुआत से पढ़ेंगे। अब आपके सिलेबस में जो जो टॉपिक है, ठीक है बाबू, जो जो टॉपिक है प्ले लिस्ट में आइएगा, उसका पूरा वीडियो है, उसको देख जाइएगा। अब आपका क्वेश्चन होगा कि सर वीडियो तो सीबीएसई बोर्ड का है, ऐसा कुछ भी नहीं है। मान लीजिए स्टूडेंट अगर संधि है, ठीक, यही कंफ्यूजन आप लोग का मुझे दूर करना है। जैसे संधि है तो इसका क्या परिभाषा है, जब दो अत्यंत संयोगी वर्ण आपस में मिले, या सीधा अभी लिखता हूँ जब दो वर्ण आपस में मिले, आपस में मिले और विकार उत्पन्न करे, उसे हम लोग क्या कहते हैं? संधि कहते हैं। विकार उत्पन्न करे तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? संधि कहते हैं। तो बाबू सीबीएसई में हम ही पढ़ाएंगे तो क्या बिहार बोर्ड में, यूपी बोर्ड में हम तीन वर्ण को मिला देंगे या हम महाराष्ट्र बोर्ड में चार वर्ण को मिला देंगे? ऐसा तो है नहीं, वहाँ भी भाई दो वर्ण मिलेगा, ठीक है। और ये ऐसा नहीं है कि संधि समास ये सब सीबीएसई का पुश्तैनी टॉपिक है, उसके बाप का संपत्ति है। कॉन्सेप्ट सब बोर्ड का सेम ही होता है, कॉन्सेप्ट is God, ठीक। हाँ एक बात है, क्वेश्चन पूछने का तरीका अलग होता है। अभी सीबीएसई में एमसीक्यू में पूछ रहा है, आपके में सब्जेक्टिव पूछेगा। तो हमने लेक्चर को ऐसे पढ़ाया है कि आप सब्जेक्टिव भी बना सकते हैं, ऑब्जेक्टिव भी बना सकते हैं, ठीक। तो हमने देख लिया। उसके बाद स्टूडेंट आपका क्या कमेंट होगा कि सर इसमें कुछ कुछ ऐसे टॉपिक है जिसको आपने कवर नहीं किया। बिल्कुल सही बात है। जैसे आप देखेंगे कि आ, समास है तो इसमें हमने नए समास वगैरह नहीं पढ़ाया, उपपद समास वगैरह नहीं पढ़ाया, तो ठीक है। आप जैसे जैसे वीडियो देखते चलिएगा, नीचे कमेंट करते चलिएगा कि सर नए समास का वीडियो बना दीजिए, और जैसे जैसे आपका कमेंट आता चलेगा, नए समास छूटा है उसका बना दीजिए, धराधर एक पर एक वीडियो आपको देते चलेंगे, सब टॉपिक में कीजिएगा आप, ठीक है। तो एक से दो दिनों में ऐसे ही करने वाले हैं। जितना भी छूटा हुआ टॉपिक है, जैसे प्रत्यय में आप देखेंगे हमने मतु प्रत्यय पढ़ाया है, त्व प्रत्यय पढ़ाया है, तल प्रत्यय पढ़ाया है, ठीक, स्त्री प्रत्यय में टाप प्रत्यय को पढ़ाया है, इंगी प्रत्यय को पढ़ाया है, इसके अलावा कतवा उतवा प्रत्यय है, सानच प्रत्यय है, तो इस सब को भी पढ़ा देंगे, ठीक। एक बार प्रत्यय स्टार्ट करेंगे और उसमें जितना भी प्रत्यय होगा सबको पढ़ा देंगे। बस आप लोग कमेंट कीजिएगा कि सर हमारे बोर्ड में यह यह है जिसको आपने नहीं कवर किया है। तो इस तरह से स्टूडेंट हमारा क्या हो जाएगा, सिलेबस भी कंप्लीट हो जाएगा और बहुत अच्छे तरीके से हो जाएगा, ठीक है। तो अभी जितना कॉन्सेप्ट कंटेंट है, माफ़ कीजिएगा कंटेंट है, उससे अभी आप लोग एकदम पढ़ाई में लग जाइए। अगर आपके सिलेबस सौ परसेंट है, सौ परसेंट ही होता है सर क्या बोल रहे हैं, तो लगभग अस्सी परसेंट टॉपिक का वीडियो ऑलरेडी बन चुका है। जैसे घटिका देखेंगे, इसी को समय लेखनम कहते हैं, तो हमने ऐसे पढ़ाया। सबसे पहले तो इसी से स्टार्ट कीजिए, खूब मज़ा आएगा। ऐसे पढ़ाया कि आप सब्जेक्टिव में भी बना सकते हैं, ऑब्जेक्टिव में भी बना सकते हैं, सारी बातों को हमने उसमें बताया बताया है, तो टेंशन नहीं लेना है। और जितना भी हमारा बीस परसेंट रेस्ट सिलेबस है, जैसे प्रत्यय में आप ले लेंगे, संधि में आप ले लेंगे, जैसे संधि में दीर्घ संधि है, गुण संधि है, यन संधि है, आदि संधि है, बहुत स्टेट बोर्ड में आता है, तो इस सबको हम एक बार उठाएंगे संधि और पूरा को कवर कर देंगे। तो अभी जितना है उससे काम चलाइए, मतलब काम क्या चलाइए, काम स्टार्ट कर दीजिए और धीरे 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 हम लोग क्या करेंगे, कंप्लीट करा देंगे, पूरा मैं कंप्लीट करा दूंगा, विश्वास कीजिए। और आप लोग एक काम जरूर कीजिएगा कि बुक जरूर परचेज कर लीजिएगा, मतलब कि किताब को जरूर से जरूर खरीद लीजिएगा। और कहते हैं ना मेरे बुआ के शादी में जुलूल जुलूल आना जी, तो उसी तरह किताब जरूर खरीद लीजिएगा, जो भी आपके टीचर आपको सजेस्ट करे, क्योंकि सब स्टेट बोर्ड का अलग अलग बुक होता है, गाइड वगैरह आता है, तो उससे आप लोग प्रैक्टिस कीजिएगा, ठीक है। जो बेहतर पब्लिकेशन हो अपने टीचर से पूछ के आप लोग लीजिएगा, ठीक है स्टूडेंट। और जो भारी पैमाने पे यूज होता हो, ठीक, जैसे हमारे इधर देखिएगा बिहार बोर्ड में तो किरण पर पब्लिकेशन इस सब का उपकार वगैरह का बुक बहुत ज़्यादा हिट होता है, चाहे कोई आनंद वगैरह का एटम बम आता है, तो उस टाइप से आपके बोर्ड में भी आता होगा, ले लीजिएगा। तो मिलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल, प्रणाम।